Good morning everybody, I am Seema Kaushik and welcome back to this channel. कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे, राइट। चलो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Mass media and society. So आज आपका एग्ज़ाम है 24 को, कुछ बच्चों का तो एग्ज़ाम है, कॉमर्स वालों का तो 17 को ही है। सो, ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना, जिनका भी रहता है ना अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस करना। ये नहीं है कि सारा ही दिन हम ये एनालिसिस करने में लगे रहें कि एग्ज़ाम आया कैसा आया। अब हम देखो, आप अपनी तैयारी कीजिए क्योंकि आपका एग्ज़ाम है, थोड़ा बहुत रिलेट ज़रूर कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा आपका सेम ही पैटर्न फॉलो होने वाला है, राइट। तो जो भी कुछ है नॉर्मली आपको पता है, बस आप अपनी पढ़ाई पर फोकस करिए, ज़्यादा वीडियोज़ के चक्कर में मत पड़िए। आज वैसा भी हमारा टॉपिक यही है, Mass media and society के बारे में हम पढ़ेंगे। देखो सबसे पहले हमारा नाम से ही क्लियर हो रहा है, मास का मतलब होता है बहुत बड़ा ग्रुप, राइट, या बहुत सारे लोग आप लगा लो। जब वहाँ पर हम कम्युनिकेट करते हैं तो उसी को बोला जाता है Mass media. या अब यहाँ पर हमारा ना जो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो ये समझना है कि जो Mass media है वो Mass media का society के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, मीनिंग क्या हमें इस टॉपिक के बारे में क्या समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पर है ना आपको नॉर्मली सा समझना है कि Mass media, पहले आप ये देख लीजिए Mass media का मतलब क्या होता है। कोई भी ऐसी चीज़ें, चाहे वो बातें हो सकती है, चाहे वो लिखित में कोई चीज़ें हो सकती है, चाहे वो ब्रॉडकास्टिंग के रूप में हो सकती है, जो हम क्या कोई भी ऐसी चीज़ें जो हम बहुत बड़े लेवल पर बहुत बड़े ऑडियंस, ऑडियंस के सामने हम प्रकट करते हैं, चाहे वो हम बोल के कर रहे हैं या हम लिखित रूप में कर रहे हैं, ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू कर रहे हैं, किसी भी तरीके से, टेलीविज़न के थ्रू, रेडियो के थ्रू, एडवर्टाइजिंग के थ्रू, मूवीज़ के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू, न्यूज़पेपर के थ्रू, मैगजीन्स के थ्रू, तो ये सारा का सारा आपका Mass media है। बात समझ में आ रही है? ये जो यूट्यूब की वीडियोज़ हैं ये भी Mass media में इंक्लूड होंगी। बात समझ रहे हो? अब यहाँ पर मेन बात आप एक बार थोड़ा सा समझ लीजिए कि Mass media के टाइप्स कौन-कौन से हैं। तो इसके चार टाइप हैं, आपका ट्रेडिशनल मीडिया, आपका प्रिंट मीडिया, आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और आपका न्यू मीडिया। मेरी बात समझ रहे हो? मैंने क्या बोला, फटाफट लिखो, traditional media, print media, electronic media और न्यू मीडिया। जो आपका ट्रेडिशनल और जो आपका प्रिंट मीडिया है, ये दोनों के दोनों, इन दोनों के दोनों में इंक्लूड होएगा आपका न्यूज़पेपर। मतलब आपसे एक बार क्वेश्चन आया हुआ था ट्रेडिशनल ऐसा कुछ, तो वहाँ पर आपका न्यूज़पेपर आना था, ठीक है। एक बार मॉडर्न आया, आया हुआ था, वहाँ पर टीवी वगैरह आना था, ऐसा कुछ पेपर में आया हुआ था, आपने एनालिसिस कर लिए होंगे तो पता भी चल गया होगा। तो याद रखना जो ट्रेडिशनल और प्रिंट मीडिया वो कौन से में आएगा, न्यूज़पेपर में आएगा, ठीक है। जो आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आएगा आपका इंटरनेट। याद रखना मैंने क्या बोला, जो आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसमें क्या आएगा आपका इंटरनेट, और जो आपका न्यू मीडिया है उसमें आ जाएगा आपका आईसीटी, मतलब इंफॉर्मेशन एंड communication टेक्नोलॉजी, जो अपना पेपर है, जो अपने पेपर का मतलब जो आप, आपका सब्जेक्ट है। समझ में आई बात?
तो कहने का मतलब ये है कि जो ये हमने मीडिया की बात करी, इन मीडिया का इस्तेमाल करके हम बहुत बड़े ऑडियंस के पास पहुँच सकते हैं। आपने देखा भी होगा, न्यूज़पेपर के पास ऑडियंस नहीं है, कितने सारे ऑडियंस है, राइट। इसी तरीके से आप इंटरनेट का इस्तेमाल करके आप बहुत सारे ऑडियंस के पास पहुँच सकते हो, राइट। जैसे मैं अभी वीडियोस बना रही हूँ, अभी तक कम बच्चे देख रहे हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा टाइम के बाद क्या हो जाएगा, ज़्यादा बच्चे देखना शुरू कर देंगे जब आप शेयर करोगे, राइट। तो फिर क्या होगा, ज़्यादा बच्चों के पास पहुँच जाएगा एक दिन, तो बहुत सारे बच्चे देखेंगे, बहुत सारे बच्चे देखेंगे तो फिर ये क्या हो जाएगा, Mass media हो जाएगा। अभी तक तो बहुत कम बच्चों के पास पहुँच रहा है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको अंडरस्टैंड तो थोड़ी सी हो गई हैं। अब मैं आपसे पूछती हूँ कि इम्पैक्ट बताइए मीडिया का। सबसे पहले तो आप मुझे नॉर्मली बताइए कि इम्पैक्ट कितना पड़ता है। इम्पैक्ट तो इतना पड़ता है मीडिया का कि आप समझ ही नहीं पाते। अगर आप एक बार किसी चीज़ का हैबिचुअल हो जाते हो तो हो जाते हो। जैसे अभी आप रिसेंट का एग्जांपल देख सकते हो, सारी जगह पर क्या आप क्या खबर छाई हुई थी, कौन सी कौन सी खबर छाई हुई थी बताओ? जो ये अर्नब गोस्वामी और जो सुशांत का केस था उसमें क्या था, सारी जगह पे मतलब आप पढ़ रहे हो, राइट, आप पढ़ रहे हो, आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन फिर भी आप क्या देखते थे, बार बार अपने यूट्यूब पे वीडियोस देखते और फिर खोल कर बैठ जाते हैं ना। ये चीज़ होती है ना। तो ये चीज़ मतलब हमें ना अलग से दिखाई दे रहा, तो अभी हमें ये टॉपिक इतना ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। ये हमें ध्यान अगर हम सोचें तो हमारे सामने दिखाई दे रहा है कि इम्पैक्ट हमारे पास कितने पड़ते हैं। हम एक वीडियो देखते हैं पढ़ने के लिए और उस वीडियो को देखते देखते हम पता नहीं कौन कौन सी कितनी सारी वीडियोज़ देख जाते हैं। तो ये क्या है, ये इम्पैक्ट ही तो पड़ रहा है। तो Mass media का मतलब ये नहीं है कि आपको कोई, ये वैसे मैंने इंटरनेट के ही बता दिया आपने आपको डीमेरिट्स, लेकिन हर चीज़ का इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये कह रहा है number one, induce fear and phobia. इसके अंदर ना आपका ना फोबिया भी हो जाता है किसी चीज़ का, फियर डर लगने लग जाता है। मैंने बहुत सारी चीज़ें आपका ध्यान आकर्षित करती हैं कि आप अपने टॉपिक पर लगे हुए नहीं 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 आपको ये चीज़ देखनी है, वो चीज़ देखनी है। तो इन सबसे ही अभी अभी आप कौन सा भी ये लगा लो, ये लगा लो, मान लीजिए आपने कोई टॉपिक सर्च कर, नहीं टॉपिक नहीं, आपको कोई भी मतलब क्या करना था, कोई भी चीज़ परचेज़ करनी थी, ठीक है, तो आप परचेज़ करने के लिए आपने क्या करा, फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन इनकी साइट पर विजिट किया, ठीक है, आपने देखा देखा तो आपको एक चीज़ लेनी थी, लेकिन आप देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो, मतलब कहते तो हैं ये टाइम कम कर रहा है, लेकिन इतना सारी चीज़ आप देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो, इससे क्या है, आपका टाइम कंज्यूम ही हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ना हमारा हर चीज़ के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता ही पड़ता है, ठीक है। तो Mass media का, चाहे आप कौन सी मीडिया का लगा लो, इम्पैक्ट आपका पड़ेगा। देखो ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ नेगेटिव रोल है, पॉजिटिव रोल भी है। कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है और आप यूट्यूब पे सर्च करते हो उससे रिलेटेड टॉपिक, तो आपको फटाफट समझ में आ जाता है। तो इसके पॉजिटिव पॉइंट्स भी हैं, नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, राइट।
और उसी तरीके से अगर आप ज़्यादा डिपेंड हो जाते हो, मीनिंग आपने क्या करा, आपने बहुत सारे टॉपिक अपने खुद से पढ़े, कोई टॉपिक क्लियर नहीं हुआ, आपने सर्च करके देख ली वीडियो, ये तो हो गया नॉर्मली, आपने फ़ायदा ले लिया, राइट, कि आपको नहीं, बट एक क्या हुआ, आप पूरे डिपेंड हो, आप एक भी अक्षर खुद से नहीं पढ़ रहे हो, जो चीज़ समझ में नहीं आ रही यूट्यूब, जो चीज़ समझ में नहीं आ रही गूगल, इसी तरीके से करो। तो इसकी, इसकी वजह से आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है, जो एक पावर होती है ना हमारी थिंक करने की, वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है। समझ रहे हो मेरी बात? तो कहने का मतलब ये कहीं ना कहीं इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट भी आ रहे हैं आपको, आपके सामने कहीं ना कहीं आपके नेगेटिव पॉइंट्स भी सामने आ रहे हैं। तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो मीडिया है वो कहीं ना कहीं जिस तरीके से वो कंस्ट्रक्टिव है, मतलब कुछ बना रही है, वो हमें डेवलप कर रही है, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए डिस्ट्रक्टिव का भी काम कर रही है। ये नॉर्मली बातें हो गई हैं हमारी Mass media को लेकर। बाकी एक बार मैं देख लेती हूँ, कुछ मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ और होनी चाहिए। चलो एक बात और बता देती हूँ मैं तुम्हें, कंपोनेंट्स और देख लीजिए। जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन था, कम्युनिकेशन नॉन वर्बल की बात करी थी, जहाँ पर काइनेसिस वगैरह की बात मैंने करी, करी थी, गेस्चर्स के बारे में बात करी थी, उनके आप एक बार मैं आपको बता देती हूँ, उनके नेम याद रख लेना कि अगर मैं वो बोलूँ तो आप समझ जाना, ठीक है। सबसे पहले काइनेसिस की बात कर लेते हैं, उसका मीनिंग क्या होता है, वो आपकी शो कर रही है बॉडी लैंग्वेज को, आपके फेशियल एक्सप्रेशन को। जैसे अगर, अगर आपको मेरे समझ में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि मैं दिखा नहीं रही हूँ फेस को, बट आप समझ सकते हो मैं बोल रही हूँ जब पूरा फेशियल एक्सप्रेशन के थ्रू बोल रही हूँ, पूरे हैंड वैंड सारे के सारे मूवमेंट करके बोल रही हूँ, ठीक है। मैं समझाती हूँ जब बे-, बेशक मैं कैमरे के सामने नहीं बोल रही हूँ, बट पूरी मूवमेंट चल रही है, तो आप सोच सकते हो जब आपके टीचर पढ़ाते हैं तो वो किस तरीके से। तो सेम वे में काइनेसिस का मतलब होता है फेशियल एक्सप्रेशन। वैसे ये टॉपिक मेरे को दिखा के करना चाहिए था ताकि आपको एक एक चीज़ समझ में आए, बट फिर भी आप, आप कुछ भी एक टॉपिक बोल के देखो जो आपको बहुत अच्छे से आता है, सामने खड़े होके मिरर के सामने बोलो तो आपकी जो मूवमेंट होएंगी सारी आईब्रो वगैरह की या सब कुछ हैंड की मूवमेंट जो भी कुछ है वो सब आपकी काइनेसिस होगा, जो आपकी फेशियल एक्सप्रेशन है, गेस्चर्स है, समझ में आ रही है बात? तो वो होता है, उसी को टेक्निकली बोला जाता है काइनेसिस। उसके बाद आता है प्रॉक्सिमिसिस। प्रॉक्सिमिसिस, प्रॉक्सी, प्रॉक्सिमिसिस से याद रखना डिस्टेंस की स्टडी, मतलब आप में और मेरे में कितना डिस्टेंस है, कितने डिस्टेंस से आप पढ़ रहे हो। जैसे हम अगर फ्रेंडशिप की बात करें, फ्रेंड्स में क्या होता है, फ्रेंड सर्कल में हम पास पास में होकर बातें करते हैं, टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन होकर बात होती है। तो प्रॉक्सिमिस का मतलब होता है जब आप डिस्टेंस की स्टडी कर रहे हो, तो इससे याद रखना प्रॉक्सिमिस मतलब प्रॉक्सी ली जाते हैं, टीचर के पास में जाके नहीं बोलेंगे, जहाँ पर बैठेंगे वैसे वहीं से बोलेंगे present ma'am, okay present sir. तो ये क्या है, ये प्रॉक्सिमिस ऐसे याद रखना कि डिस्टेंस की स्टडी की टीचर डिस्टेंस नाप रहा है, ऐसे करके याद कर लेना, ठीक है। वैसे कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, बट कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद आता है आपका, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका क्रोनोमिक्स। क्रोनोमिक्स की स्टडी, क्रोनोमिक्स तो आपने इकोनॉमिक्स में भी पढ़ा होगा, इलेवेंथ में ही था ये टर्म, स्टैटिस्टिक्स के अंदर आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ में। क्रोनोमिक्स क्या होता है, टाइम की स्टडी, राइट। बहुत ही बचपन से पढ़ते आ रहे हैं इस वर्ड को, तो इसमें तो कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए कि आपके पास डाटा गिवन है, मान लीजिए 2019, नाइनटीन नाइनटीन से लेकर टू थाउज़ेंड टेन तक का, तो आप ऐसे करोगे नाइनटीन नाइन्टी नाइन का लिखोगे, फिर नाइनटीन टू थाउज़ेंड का लिखोगे, टू थाउज़ेंड वन का, मतलब जहाँ पर आपके टाइम की स्टडी की जा रही है उसको बोलते हैं क्रोनोमिक्स। बात समझ में आई? जहाँ पर टाइम से रिलेटेड बात हो रही है उसको बोलते हैं क्रोनोमिक्स। ओके, एक होता है हैप्टिक। हैप्टिक का मतलब होता है study of touching. Haptic meaning आपका हाथ लगा, ठीक है, हाथ लगा, समझ में आ रहे हो? इसका मतलब टच हुआ, ठीक है। तो जो, जो हमारी टचिंग से जो स्टडी होती है उसको बोलते हैं हैप्टिक, ठीक है। उसके बाद आती है एक पैरालिंग्विस्टिक। पैरालिंग्विस्टिक का मतलब होता है यहाँ पर पैरालैंग्वेज की स्टडी की जाती है, मीनिंग स्टडी हो रही है आपकी variation of pitch, speed, volume, pause of convey meaning. जैसे जो मैं बातें बोल रही हूँ आपके सामने, उसमें कभी तो तेज़, कभी आराम से, तो ये जो बात है, कभी डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा, कभी आराम से, कभी फटाफट, तो ये क्या है? ये है पैरालिंग्विस्टिक, जहाँ पर पैरालैंग्वेज की बात हो रही है। मेरी बात समझ रहे हो? कहने का मतलब ये है कि जहाँ पर आप लैंग्वेज से परे चले जाते हो। आप लैंग्वेज तो क्या कहते हैं, मेरे सामने एक बातें लिखी हुई है, मान लीजिए मेरे सामने लिख, लिखा हुआ है इंटरकल्चरल एंड ग्रुप communication, तो मैं बोलूँगी intercultural and group communication is that communication, ऐसे पढ़ती जा रही हूँ। तो ये क्या है, क्या है ये? क्या आपको समझ में आएगा ऐसे? तो समझ में कब आएगा? जब हम अपने इमोशंस को कन्वे करेंगे, जहाँ पर हम मीनिंग इतने अच्छे तरीके से बातें करेंगे या फिर समझाने की कोशिश करेंगे कि आपको सारा समझ में आएगा। कब तेज़ आवाज़ में बोलना है, कब धीरे से बोलना है, कब थोड़ा सा खींच कर आवाज़ को बोलना है, कभी फटाफट बोलना है, तो ये सब क्या है? इसी को तो बोलते हैं पैरालिंग्विस्टिक। ओके, तो यहाँ तक क्लियर हुआ आपको। एक और है कि आपके ऑक्यूलेसिक्स की स्टडी करना, O C U L E S I C S, उसमें होता है कि आंखों ही आंखों में जो स्टडी की जाती है, ठीक है, उसी को बोलते हैं। और ये भी अच्छे से करना, और ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। Thank you, thank you so much, bye bye, take care. बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करनी है ताकि आपके एग्जाम बहुत ही अच्छे से क्रैक हो जाए। ओके, JRF लेके आना, बाय बाय, टेक केयर।